नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel vastu guru में। दोस्तों, आज हम जानेंगे तुलसी पौधे के कुछ Vastu Tips. दोस्तों, आज हम जानेंगे कि Tulsi ka Paudha किस जगह में रखने से आपको लाभ होगा और किस जगह में रखने से आपको हानि हो सकती है। अगर Tulsi ka Paudha गलत इंसान गलत स्थान पर रखा जाए तो आपको बहुत बड़ा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन इस वीडियो से जुड़ी पूरी जानकारी के लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरा उन लोगों से अनुरोध है कि वो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आप हमारे किसी भी वीडियो का अपडेट देखना मिस ना कर पाए। दोस्तों, अगर आपके घर में तुलसी है तो आपको इन बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए, जैसे आप किस तरह से तुलसी के पौधों का इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह से तुलसी के पौधों का किसी औषधि के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी का दूसरा नाम वृंदा भी है। तुलसी अगर घर पर रहते हैं तो घर के सारे वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। दोस्तों, Tulsi ka Paudha हिंदू धर्म में सबसे पवित्र पौधा माना गया है। Tulsi ka Paudha देवी वृंदा की आत्मा से प्रकट हुआ है। यह भगवान विष्णु का सबसे प्रिय पौधा है। तुलसी अपने अंदर कई प्रकार के रोगों का नाश करने की शक्ति रखता है। कई घरों में हमने देखा है तुलसी बहुत जल्दी सूख जाती है, लेकिन तुलसी ऐसे सूखनी नहीं चाहिए, तुलसी हरी भरी रहनी चाहिए। अगर आप Tulsi ka Paudha सही दिशा में रखते हैं तो आपके घर के जितने भी वास्तु दोष है वो जल्द से जल्द नष्ट हो जाता है। Tulsi ka Paudha घर के वास्तु दोष को दूर करता है। तुलसी के पत्ते के बिना भगवान को भोग नहीं चढ़ाया जाता है। अगर हमारे घर में किसी प्रकार की समस्या होती है और आप तुलसी पत्ते का प्रयोग करते हैं तो यह समस्या जल्दी ही ठीक हो जाती है। तुलसी के बहुत सारे फायदे हैं और मेरे ख्याल से Tulsi ka Paudha 99% लोगों के घर पे ज़रूर रहता है। Tulsi ka Paudha अगर घर पर रहे तो मन को शांति और प्रसन्नता मिलती है। रोज़ सुबह तुलसी पौधा पे एक लोटा जल चढ़ाना बहुत ही शुभ होता है। इससे घर की आर्थिक स्थिति भी ठीक रहती है। लेकिन शास्त्रों में कुछ ऐसे दिन बताए गए हैं जिस दिन जल नहीं चढ़ाना चाहिए। इसलिए आज हम बताएंगे कि तुलसी को किस दिशा में लगानी चाहिए और किस दिशा में नहीं लगानी चाहिए और तुलसी को कब जल चढ़ाना चाहिए, जिससे कि आपके घर की आर्थिक स्थिति हमेशा अच्छी रहे। इस पौधे की मदद से आप घर की स्थिति किस तरह ठीक कर सकते हैं। प्रत्येक एकादशी, रविवार, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय में तुलसी को जल नहीं चढ़ाना चाहिए। साथ ही साथ सूर्यास्त के पश्चात तुलसी के पत्ते कभी नहीं तोड़ने चाहिए। अगर आप सूर्यास्त के पश्चात तुलसी के पौधे तोड़ते हैं तो उससे बहुत बड़ा पाप लगता है। इससे आपको वास्तु दोष लग सकती है। यह बहुत बड़ा पाप होता है। जो व्यक्ति गुरुवार के दिन तुलसी के पौधों में कच्चा दूध डालता है और रविवार को छोड़ के हर रोज तुलसी के पौधे के नीचे शाम को घी का दिया जलाता है, उसके घर में माँ लक्ष्मी का वास हमेशा रहता है। उसकी आर्थिक स्थिति हमेशा अच्छी रहती है। ध्यान रहे, Tulsi ka Paudha कभी भी सूखने ना दे। Tulsi ka Paudha हमेशा हरा भरा रहे, उसमें हमेशा जल डालते रहे। Tulsi ka Paudha सूखना बहुत ही अशुभ माना गया है। Jyotish में माना गया है Tulsi ka Paudha बुध ग्रह की वजह से ही सूखता है और बुध ग्रह की वजह से ही हरा भरा होता है, क्योंकि बुध ग्रह हरा रंग का प्रतीक होता है और बुध ग्रह की वजह से ही Tulsi ka Paudha फूल देने लगता है। घर में Tulsi ka Paudha होना किसी डॉक्टर से कुछ कम नहीं है। Tulsi ka Paudha हमेशा आपको बरसात के मौसम में लगाना चाहिए। Tulsi ka Paudha बरसात के मौसम में लगाने से वह बहुत हरा भरा होता है। Tulsi ka Paudha अगर आप पूरब दिशा, Tulsi ka Paudha अगर आप उत्तर दिशा या फिर उत्तर पूरब दिशा, ये तीन दिशा में लगाते हैं तो आपके घर के सारे वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि तुलसी के पौधा को घर के बाहर के साथ साथ घर के अंदर भी लगा सकते हैं? आप ये ध्यान जरूर दें, अगर ये तीन जगह के अलावा अगर Tulsi ka Paudha किसी और दिशा में है तो आपको लाभ की जगह में हानि हो सकती है। तुलसी में ऐसे बहुत से पॉजिटिव एनर्जी है जो हमारे घर के किसी भी नेगेटिव एनर्जी को नष्ट कर सकती है। अगर आपका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है तो आप हर शुक्रवार को तुलसी के पौधे में कच्चा दूध डालें और मिठाई का भोग चढ़ाएं और उस भोग को किसी सुहागन स्त्री को दे दे। Tulsi ka Paudha हर मुसीबतों का संकेत देता है। Tulsi ka Paudha ऐसा है जो हर मुसीबत को पहले से ही भांप लेता है। पुराने ग्रंथों में बताया गया है कि जिस घर में कोई संकट आने वाली रहती है उस घर में लक्ष्मी पहले से ही चले जाती है। दरिद्रता, अशांति और कलेश जहाँ भी रहता है वहाँ माँ लक्ष्मी का निवास नहीं होता है। ऐसे घर के तुलसी के पौधे जल्दी सूखने लगते हैं। दोस्तों, यह थी तुलसी के पौधे से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। यह बातें तुलसी से संबंधित है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। ऐसे और भी उपाय की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे।